आज के वीडियो में मैं लेकर आई हूँ The Silent Patient का एक्सप्लेनेशन। ये कहानी किसी इंट्रोडक्शन का मोहताज नहीं, bestseller नॉवेल है सस्पेंस थ्रिलर के लिए। तो शुरू करते हैं इस कहानी का एक्सप्लेनेशन मेरी यानी गरिमा की आवाज़ में। कहानी है एलिसिया और गेब्रियल की। एलिसिया जो कि एक बेहतरीन पेंटर है और गेब्रियल जो एक फोटोग्राफर है। 25 अगस्त जब गेब्रियल 44 इयर्स का हो चुका था, तब रात के लगभग साढ़े ग्यारह से बारह बजे के बीच में गोली चलने की आवाज़ आती है और एक कत्ल होता है। पड़ोसी जब ये कत्ल सुनते हैं गोली चलने की आवाज़, तो वो जल्दी से पुलिस को इन्फॉर्म करती है। पुलिस आती है और जब वो एलिसिया के घर में जाती है तो देखती है कि उसका पति गेब्रियल कुर्सी से बंधा हुआ है और उसके सर पे पांच गोलियां मारी गई हैं। एलिसिया वहीं पर बुत बनी खड़ी है। बगल में एक चाकू पड़ा है जो खून से सना हुआ है और एलिसिया की कलाई पर बहुत कटे का निशान है। वहीं पर एक बंदूक भी पड़ी है। क्योंकि वहाँ पर तीसरा आदमी कोई नहीं होता, इसलिए एलिसिया को ही कत्ल का जिम्मेदार माना जाता है। लेकिन एलिसिया कत्ल करने के बाद बिल्कुल खामोश हो जाती है। वो ना तो नकारती है कि उसने कत्ल नहीं किया, ना ही वो एक्सेप्ट करती है कि वो कातिल है। इन्वेस्टिगेशन में ये साबित किया जाता है कि एलिसिया को बहुत ज़्यादा मेंटल शॉक लगा है, इसलिए उसको उसी के घर में नज़र बंद कर दिया जाता है। अब क्योंकि एलिसिया पेशे से एक बेहतरीन पेंटर थी, इसलिए अपने पति की मौत के बाद जब वो घर के अंदर नज़र बंद थी, तब वो एक पेंटिंग बनाती है और उस पेंटिंग का नाम रखती है एल्सेस्टिक। एल्सेस्टिक एक ग्रीक ट्रेजेडी स्टोरी है जिसमें एल्सेस्टिक जो हीरोइन है, जो एक ग्रीक प्रिंसेस है, उसे याद किया जाता है अपने पति के प्रेम के लिए। वो अपने पति को बेहद प्यार करती थी, लेकिन उसका पति उसको उतना प्यार नहीं करता था। एक बार उसे पति को ऑप्शन दिया जाता है कि उसकी मौत होगी या उसकी पत्नी की मौत होगी, तो वो अपने लिए जीवन दान मान लेता है और उसकी जो पत्नी एल्सेस्टे थी वो मर जाती है। लेकिन एल्सेस्टे जब नर्क के देवता हेडीज़ के सामने पेश की जाती है तो हेडीज़ उसे जीवन दान दे देता है। जिंदा होने के बाद एल्सेस्टे कभी भी बोलती नहीं, ना हंसती है ना मुस्कुराती है, वह ज़िंदगी भर के लिए चुप हो जाती है। एलिसिया ने जो पेंटिंग बनाई थी उसमें उसने खुद की पेंटिंग बनाई थी। एक कोरे कागज़ के आगे वो खड़ी है, उसके हाथ में ब्रश है, ब्रश से शायद खून टपक रहा है। उसके चेहरे के भाव को ऐसा लगता था देखकर कि वो कुछ कहना चाहती है, लेकिन वो कुछ बोल नहीं रही। जब से उसके पति गेब्रियल की हत्या की गई है वह बिल्कुल चुप हो गई है, वह कभी भी कुछ नहीं बोलती। अब जो एलिसिया थी वो एक अपने पार्टनर के संग काम करती थी जो एक आर्ट गैलरी चलाता था, उसका नाम था मार्टिन। जब इस केस की सुनवाई शुरू होती है तब मार्टिन जो ये पेंटिंग थी एल्सेस्टे, उसे अपनी आर्ट गैलरी में रख लेता है और आर्ट गैलरी में उसकी इतनी भीड़ लग जाती है जितनी भीड़ कभी भी नहीं लगी थी। सब उस पेंटिंग को देखना चाहते थे जो उस किलर ने बनाई थी, जिसके ऊपर इल्ज़ाम था कि उसने अपने पति का खून किया है और वह इतने सालों से चुप है।
सब उस एल्सेस्टे पेंटिंग को देखने आते थे और वहीं पे हमारा जो नरेटर है वो भी उस पेंटिंग को देखने जाता है। हमारा जो नरेटर है वो एक साइकोथेरेपिस्ट है, वो एक डॉक्टर है और उसे एलिसिया की बहुत चिंता है। छः साल बीत चुके हैं जब से एलिसिया चुप हुई है। एलिसिया ने छः सालों में एक शब्द भी नहीं बोला। उसे बहुत चिंता है कि एलिसिया आखिर क्यों चुप है। इस नरेटर का नाम है डॉक्टर थियो फेबर। थियो जो है उसका बचपन बहुत अच्छा नहीं बीता है। उसका बचपन बहुत ही परेशानी भरा था। उसके जो पिता थे वो उसे बहुत मारा करते थे। वो अपनी माँ से जब भी पूछता कि पिता क्यों मारते हैं, उसकी माँ कुछ भी जवाब नहीं दे पाती। इसीलिए बहुत कम एज में ही थियो ड्रग्स लेने लगा था। लेकिन उसे एक बहुत ही अच्छी डॉक्टर मिल जाती है जो थियो के अंदर कॉन्फिडेंस भर देती है और आज थियो एक साइकोथेरेपिस्ट है। वो चाहता है कि वो भी इसी तरह एलिसिया की मदद करे और उसे असाइलम से बाहर निकाले, क्योंकि उसे लगता है कि एलिसिया ने वह कत्ल नहीं किया, वह चुप है, वो आखिर अपनी कहानी सबको क्यों नहीं बताती? क्या वो किसी को बचा रही है या फिर किसी से डर रही है? आखिर सच क्या है? इतने वर्षों में इन्वेस्टिगेशन के दौरान एलिसिया को पागल साबित किया जा चुका है। उसे एक असाइलम में रखा जाता है और वहाँ पे उसे हेवी ड्रग्स की डोज दी जाती है। जब उसके पति गेब्रियल की मौत हुई थी तो गेब्रियल कुर्सी से बंधा पाया गया था और पॉइंट ब्लैंक रेंज से उसे पांच गोलियां दागी गई थीं। ये जो नरेटर है ये बता रहा है कि एलिसिया भूल नहीं पा रही है उस चीज़ को, लेकिन वो किसी को भी बता भी नहीं रही है कुछ भी जिससे उसकी मदद की जाए। अब जिस असाइलम में एलिसिया भर्ती है वहाँ पर ये अपना ट्रांसफ़र करा लेता है थियो, क्योंकि वो एक चाहता है कि कैसे भी करके वो एलिसिया के कांटेक्ट में आए और उसकी हेल्प कर सके। लेकिन ये जो असाइलम है ये बहुत ही पुअर कंडीशन में है। पुअर मीन्स उसको अच्छी फंड नहीं मिल रही है। अगर उसकी अच्छी फंडिंग नहीं हुई तो छः महीने में ही यह असाइलम बंद हो जाएगा। लेकिन अगर ये एलिसिया वाला केस को सक्सेसफुल होता है, एलिसिया कुछ बताती है अपने बारे में, तो हाइप मिलेगी और तब इसको फंड्स भी आने लगेंगे और हो सकता है तब यह असाइलम बंद ना हो, बच जाए। जब थियो एलिसिया से मिलता है तब देखता है कि एलिसिया की हालत बहुत ख़राब है। उसके बाल बिखरे हुए हैं, उंगलियों के नाखून चबाए हुए हैं और हाथ पैर की उंगलियों को वो रगड़ रही है। उसे हेवी ड्रग्स दिए जा रहे हैं। थियो एलिसिया का सेशन लेना शुरू करता है। वह डॉक्टर से रिपोर्ट्स मांगता है एलिसिया की। वो मालूम पड़ता है उसको कि एलिसिया ने कई बार खुद को चोट पहुंचाने की कोशिश की है और जो पेशेंट उसके साथ वहां एडमिट है उनके साथ भी ये काफ़ी मारा पीटी कर चुकी है। इतने सालों में एलिसिया से मिलने कोई नहीं आता, कोई भी रिश्तेदार उससे फ़ोन तक पे बात नहीं करता।
तब उसे मालूम पड़ता है थियो को कि एलिसिया की एक आंट है, एक कज़न है और उसका जो हस्बैंड था गेब्रियल, उसका एक भाई भी है। वह इन सबको कांटेक्ट करने की कोशिश करता है, लेकिन उसकी आंट जो थी वो उसका फ़ोन कट कर देती है और जो गेब्रियल का भाई था मैक्स, वो फ़ोन रिसीव ही नहीं करता है। थियो कई बार एलिसिया से मिलता है, उसे बार बार कहता है कि उसे अपना मुंह खोलना होगा तभी वह बच सकती है, लेकिन एलिसिया कुछ भी नहीं बोलती। लेकिन चुपचाप से वो एक दिन थियो को एक डायरी देती है। यह डायरी उसके पति गेब्रियल ने कई वर्षों पहले उसे दी थी, लेकिन एलिसिया उसमें सिर्फ अच्छी बातें लिखती है, क्योंकि अगर वो ख़राब बातें लिखेगी और गेब्रियल उसे पढ़ लेगा तो वो बहुत नाराज़ होगा और वह गेब्रियल से इतना प्यार करती है कि वह उसे नाराज़ करना नहीं चाहती। वह गेब्रियल को अपना भगवान मानती है। जिस तरह मुसीबत में जीसस सबकी मदद करते हैं, एलिसिया को ऐसा लगता है कि गेब्रियल उसके लिए जीसस क्राइस्ट है। उसे हर मुसीबत से बचाता है। उसने उसकी ज़िंदगी की सारी मुश्किलें आसान कर दी हैं। थियो एलिसिया की डायरी की एंट्रीज पढ़ने लगता है। 16 जुलाई, बहुत ही गर्मी भरा दिन है। 17 जुलाई, एलिसिया एक पंखा लेकर आई है। जब गेब्रियल पंखा देखता है तो बहुत नाराज़ होता है। वह एलिसिया से कहता है उसने फिजूल खर्ची की है, लेकिन रात को जब वो पंखा चलता है तो गेब्रियल उसमें बहुत खुश होकर सो जाता है। 18 जुलाई, एलिसिया और गेब्रियल डाउनटाउन घूमने गए हैं। वहाँ पर एलिसिया को एक भिखारी दिखाई देता है जो बैठे कुछ कुछ बड़बड़ा रहा था, जो उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि वह क्या बोल रहा है। उस भिखारी को देख के एलिसिया को अपनी माँ याद आ जाती है। उसकी माँ भी दिमागी तौर पे बीमार थी। एक बार उसकी माँ एलिसिया को लेके कार ड्राइव करने के लिए जाती है और जानबूझकर कार का भयंकर एक्सीडेंट कर देती है। वह एक सुसाइड अटेम्प्ट था। उसकी माँ मर जाती है उस एक्सीडेंट में, लेकिन वो शायद ये चाहती थी कि एलिसिया भी मर जाए। एलिसिया के मन पर ये याद जो थी वो बहुत ख़राब प्रभाव डालती है। वो कहती है कि वो ये बात डायरी में पूरी डिटेल में नहीं लिख सकती क्योंकि फिर गेब्रियल बहुत नाराज़ हो जाएगा। 20 जुलाई, एलिसिया बहुत खुश है। वह गेब्रियल को अपना भगवान मानती है जिसने सारी उसकी तकलीफ़ें दूर कर दी। एलिसिया के दिन बहुत अच्छे बीत रहे हैं। वह गेब्रियल के साथ अपने जीवन के सबसे अच्छे दिन जी रही है। अब यहाँ पर थियो फिर से डायरी पढ़ना बंद कर देता है और एलिसिया का फिर से सेशन होता है। लेकिन एलिसिया खामोश थी, लेकिन वो थियो को बहुत ध्यान से देख रही थी। फिर अचानक वह उठती और थियो पे झपट पड़ती, उसे नाखून उसे नोचने लगती है और थियो के ऊपर चढ़कर बैठ जाती है और उसका गला दबाने लगती है। थियो बहुत परेशान हो जाता है। वह किसी तरह वह इमरजेंसी अलार्म बटन दबाना चाह रहा था, लेकिन वह ऐसा नहीं कर पा रहा था। थियो को लगता है कि आज उसकी ज़िंदगी का आखिरी दिन है। तभी किसी तरह वह अपने हाथ से मार के वह अलार्म का बटन दबाता है। उसकी हेल्प होती है तुरंत, और बाद में थियो को बहुत डांट पड़ती है इसके लिए, क्योंकि उसको अलाउड नहीं था इस तरह से एलिसिया से अकेले में सेशन लेने के लिए, क्योंकि कई बार एलिसिया बहुत ज़्यादा हो जाती थी एग्रेसिव और वो अटैक कर देती थी सामने वाले पर। उधर थियो याद कर रहा है अपनी पत्नी कैथरीन को, जो उसे धोखा दे रही है। एक दिन थियो जब लैपटॉप खोल रहा खोल कर बैठा था कैथरीन का, तब उसे ऐसे मैसेजेस मिले उस लैपटॉप में, ऐसी मेल्स मिली जिससे ये मालूम पड़ा था कि कैथरीन किसी दूसरे आदमी से बातें कर रही है। थियो अपनी पत्नी से बेहद प्यार करता है, लेकिन अगर कैथरीन उसे धोखा दे रही है तब वह उसके साथ नहीं रह सकता, वह उसे डाइवोर्स दे देगा। लेकिन उसके लिए उसे पुख्ता सबूत चाहिए, इसीलिए वह पक्का करता है कि वह हर समय कैथरीन का पीछा करेगा और सबूत इकट्ठे करेगा उसके खिलाफ। थियो फिर से एलिसिया की डायरी निकालता है और उसे पढ़ने लगता है। 22 जुलाई का दिन है। आज एलिसिया बहुत गुस्सा है गेब्रियल से, क्योंकि गेब्रियल ने आज फिर से वो गन निकाली है जो उसके पिता ने उसके सोलहवें जन्मदिन पे दी थी। एलिसिया नहीं चाहती कि उसके घर में कोई गन रहे, लेकिन जब भी वह गन के लिए गुस्सा करती है गेब्रियल पे, तो गेब्रियल उस पर यह कह के चिल्लाता है कि वह अपनी पेंटिंग पे, अपने आर्ट वर्क पे बहुत ज़्यादा ध्यान देती है और अपने घर को निगलेक्ट कर रही है। एलिसिया डायरी में अपनी गलती मानती है। वो कहती है कि हाँ, ये बात सच है कि उसे इतना ज़्यादा लगाव है पेंटिंग से कि कई बार वो घर को निगलेक्ट कर देती है। तेईस जुलाई का दिन, मैक्स डिनर पे आया है। मैक्स यानी गेब्रियल का सौतेला भाई। गेब्रियल जहाँ देखने में बहुत हैंडसम है, हमेशा वेल ड्रेस्ड रहता है, बहुत अट्रैक्टिव है, उसके उलट मैक्स हमेशा शैबी ड्रेसिंग करता है, उसके बाल बिखरे रहते हैं और उसमें से हमेशा चूहे जैसी महक आती है। एलिसिया को मैक्स बिल्कुल भी पसंद नहीं। इसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण है। एक बार एक कॉमन फ्रेंड की पार्टी में गेब्रियल के संग एलिसिया गई थी। तब सारे बाहर बैठ के ड्रिंक कर रहे थे और एलिसिया किचन में कुछ काम करने आती है। तभी मैक्स नशे की हालत में उसके पीछे आता है और एलिसिया को मोलेस्ट करने की कोशिश करता है। एलिसिया तो बच जाती है, लेकिन हमेशा मैक्स उसे ब्लैकमेल करता था कि वो ये सब बातें गेब्रियल को बता देगा। इसीलिए जब भी मैक्स घर पे आता, एलिसिया बहुत टेंस्ड हो जाती थी। 26 जुलाई का दिन आता है। आज एलिसिया का बर्थडे है और डायरी में वह लिखती है कि वह बहुत खुश है। वह पूरे थर्टी थ्री इयर्स की हो गई है। सुबह सुबह गेब्रियल उसके लिए तैंतीस गुलाब लेकर आया है और गैब्रियल सारा दिन वह एलिसिया के साथ ही बिताएगा। दोनों पिकनिक पे जाएंगे, फिर शैम्पेन पिएंगे और सनसेट देखने भी जाएंगे। पूरा दिन बहुत ही शानदार बीतता है एलिसिया का, लेकिन शाम को पता नहीं एलिसिया को ऐसा क्यों लग रहा था कि ये सब खुशियाँ बहुत चंद दिन की मेहमान हैं और ये सब कुछ बहुत जल्दी ख़त्म होने वाला है।
उधर थियो बहुत कोशिश करके मैक्स से मिलने उसके ऑफिस पहुंच जाता है और बहुत से सवाल पूछने लगता है। मैक्स कहता है कि गेब्रियल एक बहुत ही अच्छा पति था, लेकिन एलिसिया जो थी <clears throat> वो मेंटली सिक थी। उसने कई बार सुसाइड अटेम्प्ट भी किया था और गेब्रियल उसका इलाज भी करवा रहा था, घर पे ही डॉक्टर से इलाज करवा रहा था। ये बात सुन के थियो बहुत चौंक जाता है क्योंकि मेंटल इलनेस कोई छोटी मोटी बीमारी नहीं होती, उसका इलाज ढंग से हॉस्पिटल में एक अच्छे डॉक्टर से होना चाहिए। फिर वह पूछता है मैक्स से कि कौन सा डॉक्टर उसका इलाज कर रहा था। मैक्स कहता है उसे नहीं पता। इस बात पे थियो और चौंक जाता है कि क्या गेब्रियल एलिसिया की बीमारी को सीरियसली नहीं ले रहा था और उसका ढंग से इलाज नहीं करा रहा था। फिर वह पूछता है मैक्स से कि उसे मालूम पड़ा है कि मरने से पहले गेब्रियल ने एक नई वसीयत बनाई थी और उसमें सारी प्रॉपर्टी मैक्स को दे दी थी, ऐसा क्यों किया गया था। इस पर मैक्स कहता है कि एलिसिया के पिता जब मरे थे तो उन्होंने अपनी सारी जायदाद एलिसिया के नाम कर दी थी। एलिसिया के पास पहले ही काफ़ी पैसा, काफ़ी जायदाद थी, इसीलिए गेब्रियल ने वो सारा पैसा अपने सौतेले भाई मैक्स को दे दिया। मैक्स कहता है थियो से कि उसे एलिसिया के कज़न पॉल से मिलना चाहिए। पॉल और एलिसिया की बहुत बनती है और वो एलिसिया के बारे में उसे बहुत कुछ बचा सकता है। जब थियो वापस असाइलम पहुंचता है तो मालूम पड़ता है कि हेड डिपार्टमेंट में फ़ोन करके मैक्स ने थियो की शिकायत की है कि वह एक डिटेक्टिव की तरह चुपचाप से उसके ऑफिस में आ गया और उससे पूछताछ कर रहा था। वो एक डॉक्टर है, उसे सिर्फ अपना ही काम करना चाहिए। थियो को इस चीज़ के लिए डांट भी पड़ती है, लेकिन थियो रुकने वाला नहीं है। वो एलिसिया की मदद करने के लिए किसी भी हद पे जाएगा और अब वो एलिसिया के कज़न पॉल से भी मिलेगा। वह उस घर में जाएगा जहां पर एलिसिया का ज़्यादातर बचपन बीता है अपनी आंट और पॉल कज़न के साथ। जब थियो उस घर में जाता है जहाँ पे वो रहती थी उसकी आंट और पॉल, तो देखता है कि घर की हालत बहुत ख़राब है, बहुत गरीबी भरे दिन ये लोग काट रहे हैं। पॉल बताता है कि एलिसिया के पिता उससे नफ़रत करते थे। वो ये मानते थे कि उस दिन जो एक्सीडेंट हुआ काश उसमें एलिसिया मर जाती और उसकी पत्नी बच जाती, और उन्होंने कई बार ये बात एलिसिया के सामने बोली थी। एलिसिया जब दस वर्ष की थी ये बात उसके मन में गहरी बैठ गई थी और उस दिन वो बहुत रोई थी। वह बार बार एक ही बात कह रही थी कि पापा आपने तो मुझे मार डाला। एलिसिया की आंट थियो को बताती है कि एलिसिया के माता पिता दोनों ही बुज़दिल थे। पहले तो उसकी माँ ने सुसाइड किया, फिर उसके पिता ने फांसी लगाकर इसी घर में आत्महत्या कर ली। इस गरीबी की हालत में उन्होंने कैसे एलिसिया को पाला है वही जानती हैं। थियो समझ जाता है कि मैक्स झूठ बोल रहा है। इस गरीबी की हालत में एलिसिया को अपने पिता से ज़रूर ही कोई भी संपत्ति नहीं मिली होगी।
थियो फिर से एलिसिया की डायरी पढ़ने लगता है। दो अगस्त की एंट्री है। पॉल एलिसिया से मिलने आया है। पॉल जुआ खेलता है और वह जुए में बहुत सारा पैसा हार चुका है। गुंडे उसे मारने की फिराक में घूम रहे हैं। अगर उसने शाम तक वो पैसा नहीं चुकाया तो वह ज़िंदा नहीं बचेगा। वह एलिसिया से भीख मांगता है कि प्लीज़ पैसे से मदद करके उसकी जान बचा ले। पॉल ने बहुत बड़ी रकम हारी थी। एलिसिया के पास इतने पैसे तो नहीं थे, लेकिन जो भी पैसे उसके बैंक में थे वह एक चेक पर साइन करके पॉल को दे देती है। पॉल उदास मन से ही वहाँ से चला जाता है, लेकिन उसकी जान ज़रूर बच जाती है। ये बात एलिसिया गेब्रियल को शाम को बताती है कि पॉल आया था, उसने उसकी मदद की है। इस पे गेब्रियल बहुत नाराज़ होता है कि उसने क्यों पैसे दिए पॉल को। छः अगस्त की एंट्री आती है। मार्टिन, जो कि आर्ट गैलरी में एलिसिया के साथ काम करता है, वह कई वर्षों से एलिसिया को जानता है। दोनों ने साथ में ही पढ़ाई भी की थी। मार्टिन मन ही मन एलिसिया को बहुत पसंद करता है और गेब्रियल से बहुत चिढ़ता है। अकेले में वह गेब्रियल की बहुत बुराई करता है एलिसिया से, लेकिन एलिसिया को ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। वह किसी तरह अब ये आर्ट गैलरी छोड़ना चाह रही है, क्योंकि उसको मार्टिन का रवैया अच्छा नहीं लगता कि वह हमेशा प्रेम दर्शाता है, उसको पुरानी बातें करता है और हमेशा ही गेब्रियल की बुराई करता है। मार्टिन कहता है ठीक है, एक शर्त पे वह पीछा छोड़ देगा एलिसिया का, अगर एलिसिया उसके संग एक प्ले देखने चले। ये वही एल्सेस्टिक प्ले है जो पेंटिंग में उसने नाम लिखा था एलिसिया ने। एलिसिया जब शाम को बताती है गेब्रियल को ये बात कि वह प्ले देखना चाहती है मार्टिन के साथ, उसके बाद वो आर्ट गैलरी छोड़ देगी। इस पर गेब्रियल कहता है कि इतना कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, तुम ऐसे ही आर्ट गैलरी छोड़ दो। इस बात पर गेब्रियल की और एलिसिया की लड़ाई तक हो जाती है। थियो एल्सेस्टिक प्ले पढ़ने बैठ जाता है, लेकिन पूरा प्ले पढ़ने के बाद भी उसको ये समझ में नहीं आता कि आखिर एल्सेस्टे चुप क्यों हो गई थी। तब जो असाइलम में उसके सीनियर डॉक्टर थे, जो कि एक प्रोफेसर थे, वह उनसे ये प्रश्न करता है। वो कहते हैं कि तुम ही सोचो, अगर एक पत्नी अपने पति से बेइंतहा प्यार करती हो और उसका पति ही उसकी मौत मांग ले और फिर वह पत्नी नर्क की आग झेले और वापस ज़िंदा बच के आ जाए, तो उसके अंदर ज़िंदा बचने की खुशी नहीं होगी, उसके अंदर बदला लेने की भावना आ जाएगी। और इसी बदले की भावना से वह बिल्कुल चुप हो गई, वह कभी भी अपने पति से नहीं बोली। इस पर थियो सोचने लगता है कि क्या एलिसिया के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था, क्या गेब्रियल उसे धोखा दे रहा था, इसीलिए एलिसिया इतनी चुप हो गई है और उसने पेंटिंग के साथ नीचे एल्सेस्टे लिखा है। थियो फिर से एक मीटिंग ऑर्गेनाइज करता है एलिसिया के साथ और उससे उसकी इंटरेस्ट की बातें करता है, उसके पेंटिंग की बातें करता है और उससे पूछता है कि क्या वो खुद फिर से पेंटिंग करना चाहेगी।
इस पर एलिसिया बहुत दिनों के बाद पलकें उठाती है और धीमे से मुस्कुरा के हामी भरती है। थियो बहुत खुश होता है इस बात पे और वह मार्टिन के आर्ट गैलरी जाता है और मार्टिन से कहता है कि जितना भी आर्ट का सामान है एलिसिया का, वो सब कुछ असाइलम भिजवा दे, जितनी भी पेंटिंग्स उसने बनाई है, क्योंकि एलिसिया अब फिर से पेंट करना चाहती है। एलिसिया एक पेंटिंग बनाती है वहीं असाइलम में। ये इतने हेवी ड्रग्स के डोज में रहती थी कि पेंटिंग में फिनिशिंग टच तो नहीं दे पाती, लेकिन जो कुछ वह कहना चाहती थी वह उस पेंटिंग के सहारे कहने की कोशिश करती है। उस पेंटिंग में वह उस असाइलम का ही कमरा बनाती है और दरवाजे पे थियो खड़ा है, उसकी गोद में एलिसिया है और हर तरफ आग लगी हुई है। लेकिन पेंटिंग को देख के ये कहना मुश्किल है कि थियो एलिसिया को आग में झोंक रहा है या फिर उसे आग से बचाने की कोशिश कर रहा है। थियो जब यह पेंटिंग देखता है तो उसको ये पेंटिंग ज़रा भी अच्छी नहीं लगती, क्योंकि उसका जो भाव आ रहे थे उस पेंटिंग में उसको वो बहुत पॉजिटिव नहीं लगते। उधर थियो की लाइफ फिर से बताई जाती है कि थियो को फिर से शक है कि उसकी पत्नी कैथरीन अपने बॉयफ्रेंड से मिलने जा रही है। कैथरीन उसे कहती है कि वह अपनी बचपन की सहेली निकोल से मिलने जा रही है, लेकिन थियो को शक है कि वह झूठ बोल रही है। वह हर जगह जगह उसका पीछा करता है, लेकिन अंत में कैथरीन निकोल से ही मिलती है। ये बात देखकर वह असमंजस में पड़ जाता है कि सिर्फ उसे शक है कि उसका अफेयर है या ये बात सच्ची है। एक दिन असाइलम में एलिसिया की वही पड़ोसन उससे मिलने आती है जिसने उस रात गोली चलने की आवाज़ सुनी थी और पुलिस को रिपोर्ट की थी। वह थियो से मिलती है तो वह बताती है कि एलिसिया बेगुनाह है, उसने गैब्रियल का खून नहीं किया, क्योंकि जिस रात कत्ल हुआ था उसी शाम वह एलिसिया से मिलने गई थी। एलिसिया बहुत परेशान थी क्योंकि एक अनजान आदमी इतनी गर्मी में ओवरकोट, टोपी, मफलर लगाकर एलिसिया के घर के सामने खड़े होकर ताक झांक करता था उसके घर में। बहुत दिनों से वह अनजान आदमी वहीं एक जगह खड़े होकर घंटों एलिसिया के घर में झांकता रहता। एलिसिया इससे बहुत परेशान थी। वह डर रही थी कि कहीं उसे उस अनजान आदमी से खतरा ना हो जाए। इस पे वो पड़ोसन उसको आइडिया देती है कि उसे पुलिस में रिपोर्ट करनी चाहिए और गेब्रियल को भी बताना चाहिए इस बारे में। लेकिन जब वो गेब्रियल को बताती है एलिसिया कि एक अनजान आदमी है जो ताक झांक कर रहा है, तो गेब्रियल बहुत गुस्सा हो जाता है और कहता है कि हो ना हो वो मार्टिन ही होगा जो भेष बदल कर आता है और वह मिलने की कोशिश कर रहा है एलिसिया से। थियो फिर से डायरी पढ़ने बैठ जाता है। एलिसिया की आठ अगस्त की एंट्री है। एलिसिया कह रही है कि वो अनजान आदमी कोट मफलर पहन के फिर से पार्क में बैठा है और लगातार उसके घर की तरफ नज़र बना के रखा हुआ है।
दस अगस्त की एंट्री आती है। मार्टिन के साथ वह प्ले देखने गई है एल्सेस्टिक। हालांकि गेब्रियल से उसकी काफ़ी लड़ाई हो चुकी थी इसके पीछे। मार्टिन बार बार बीती बातें कर रहा है एलिसिया से, वो याद दिला रहा है कि वो कितने अच्छे दोस्त रह चुके हैं, अभी भी देर नहीं हुई, एलिसिया चाहे तो आगे की ज़िंदगी बहुत अच्छी बीत सकती है। अंत में वो कहता है कि ठीक है, एलिसिया अगर उसके संग एक ड्रिंक ले ले तो फिर उन लोग पार्ट अवे करेंगे खुशी खुशी। एलिसिया ड्रिंक लेने जाती है, लेकिन बार बार मार्टिन एक ही बात करता है जिससे एलिसिया बहुत उकता जाती है। मार्टिन जाते समय कहता है कि उसके आसपास के लोग उसे धोखा दे रहे हैं और इसे ये बात ना जाने कब समझ में आएगी। ग्यारह अगस्त की एंट्री होती है। एलिसिया फिर से परेशान है क्योंकि वह अनजान आदमी फिर से वहीं खड़ा है। वह पार्क में खड़ा है और बार बार उसे देख रहा है। इतनी गर्मी में भी उसने मफलर, टोपी, चश्मा, ओवरकोट सब पहना है जिससे कई लोग उसकी तरफ देख रहे हैं। तेरह अगस्त फिर से वह अनजान आदमी दिखा है। वो गेब्रियल को बता रही है इस बारे में। एलिसिया को ऐसा लग रहा है कि वह आदमी उसके सर पे बिल्कुल सवार होता जा रहा है। वह हर समय बिल्कुल बौखलाई रह रही है कि आखिर वो आदमी क्यों देखता रहता है उनके घर की तरफ और क्या वो नुकसान पहुंचाना चाहता है। पंद्रह अगस्त का दिन आ जाता है। एलिसिया खिड़की पर बैठी बाहर देख रही है। अब वह उस अनजान आदमी को ढूंढती रहती है। इस पे गेब्रियल उससे कहता है कि एलिसिया बिल्कुल बीमार हो चुकी है और उसे एक साइकेट्रिक की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। एलिसिया को भी लगता है कि हाँ, वो मेंटली बहुत ज़्यादा परेशान है और शायद एक डॉक्टर उसकी सच में मदद कर सकता है। तब गेब्रियल उसे डॉक्टर वेस्ट के पास ले जाता है जो उनका दोस्त है। लेकिन डॉक्टर वेस्ट जो है वो एलिसिया की कोई ख़ास मदद नहीं करते, उसके मन की बात नहीं सुनते और बस एलिसिया से एक ही बात कहते हैं कि तुम सालों पहले भी तो मेरे पास आई थी जब तुम्हारे पिता ने फांसी लगा ली थी, तब मैंने तुम्हारी उस समय कितनी मदद की थी। एलिसिया को सब याद है लेकिन वो वो बातें याद करना नहीं चाहती। उसे ऐसा लगता है कि डॉक्टर बीती बातें करके उसे दुख देना चाह रहा है। वो बताती है डॉक्टर को उस अनजान आदमी के बारे में, लेकिन डॉक्टर कहता है कि वो तुम्हारे मन का भ्रम है, ऐसा कोई आदमी नहीं है, तुम्हें सिर्फ वह आदमी मन से ही दिखाई दे रहा है। थियो डायरी पढ़ के ये जान चुका है कि एलिसिया ने उस अनजान आदमी के बारे में तीन लोग को बताया था, एक गेब्रियल को, एक अपनी पड़ोसिन को और एक डॉक्टर वेस्ट को। उसकी जो पड़ोसिन थी उसकी गवाही तो कोई मायने नहीं रखती, गेब्रियल मर चुका है, लेकिन ये डॉक्टर वेस्ट आखिर कौन है? वो बहुत ढूंढने का प्रयास करता है कि डॉक्टर वेस्ट कौन है। तभी उसे अचानक से उसी असाइलम में लगे एक डॉक्टर का जो बाहर लगा रहता है नेम प्लेट, वो याद आता है, डॉक्टर क्रिश्चियन वेस्ट। वो समझ जाता है कि ये डॉक्टर वेस्ट वही वेस्ट क्रिश्चियन वेस्ट हैं जो असाइलम में काम करते हैं। अब जो डॉक्टर्स असाइलम में काम करते हैं उनको अलाउड नहीं होता कि वो प्राइवेट प्रैक्टिस करें।
थियो समझ जाता है कि ज़रूर ये डॉक्टर वेस्ट जो हैं ये जानते हैं सब कुछ एलिसिया के बारे में, लेकिन ये ये नहीं चाहते कि एलिसिया कभी भी ठीक हो जाए, क्योंकि अगर वो ठीक होगी तो उनका राज खुल सकता है कि वो प्राइवेट प्रैक्टिस करते थे और उनका लाइसेंस तक रद्द हो जाता है। इसीलिए इसे बहुत शक हो जाता है डॉक्टर क्रिश्चियन के ऊपर और वो उनसे मिलने भी जाते हैं। डॉक्टर क्रिश्चियन कहते हैं कि वो बहुत अच्छे दोस्त थे गेब्रियल के, इसीलिए गेब्रियल के कहने पे वो मदद कर रहे थे उसकी पत्नी की, लेकिन वो उससे विनती करते हैं थियो से कि ये बात किसी को भी नहीं बताए, क्योंकि अगर असाइलम में ये बात खुल गई तो उनकी प्रैक्टिस रद्द हो जाएगी, उनका डॉक्टर का लाइसेंस भी छीना जाएगा। थियो देखता है कि डायरी के पन्ने आगे के खाली पड़े हैं। अब सिर्फ एलिसिया ही उसे बता सकती थी कि आगे क्या हुआ। वह एलिसिया के पास जाता है और उससे बार बार विनती करता है कि वह कुछ बोले। अगर वह कुछ नहीं बोलेगी तो इसी तरह वो ज़िंदगी काटती रहेगी असाइलम में और उसका कुछ नहीं हो पाएगा। वो आखिर क्यों चुप है? क्या वह किसी को बचा रही है या फिर कोई राज अपने अंदर समेटे बैठी है? थियो लगभग उठ के जाने लगता है, तभी एलिसिया बोलती है। छः वर्षों के लंबे अंतराल के बाद वो बोलती है। वह कहती है गेब्रियल की मौत के बाद वह बहुत कुछ बोलना चाहती थी, लेकिन वह बोल ही नहीं पाई। और अब जब वह थियो से इतने वर्षों के बाद मिली है, तब वह फिर से बोलने की उसकी इच्छा जागृत हुई है। वह पहले तो बहुत लड़खड़ा रही थी बोलने में, लेकिन धीमे धीमे करके उसका आत्मविश्वास वापस आता जाता है। वह थियो से कहती है कि वह इधर उधर की बात करेगी, वह उस काली रात के बारे में बात नहीं करना चाहती कि मौत वाली रात को क्या हुआ था। लेकिन एक दो मीटिंग्स के बाद एलिसिया थोड़ी और कॉन्फिडेंट होती है और फिर थियो को बताती है कि उस रात क्या हुआ था। वह कहती है कि गेब्रियल का फ़ोन आया कि उसने फ़ोन किया था कि वह लेट आएगा। ये अपने घर के बाहर पोर्च एरिया में खड़ी थी, तभी इसको आहट होती है कि घर में कोई आया है। जब वह पलटती है तो देखती है कि वही अनजान आदमी था जो ओवरकोट, हैट और टोपी सब पहने खड़ा रहता था। उसको देख के ये डर जाती है। वह आदमी उसे पकड़ के घर के अंदर ले जाता है और उससे कहता है कि वह उसके लिए एक ड्रिंक बनाए। ड्रिंक बनाने के बहाने से एलिसिया किचन में जाती है, जहाँ पर इसने गेब्रियल की वो गन छुपा के रखी थी। वह गन टटोलने लगती है, लेकिन गन वहाँ पर नहीं थी। तभी वह अनजान आदमी जो था वह पीछे से आता है और पूछता है कि क्या तुम इसे ढूंढ रही हो? गेब्रियल के गन उसके हाथ में थी। बहुत डर जाती है एलिसिया। वह समझ जाती है कि आज रात उसकी आखिरी रात है। वह बाहर घसीट के लाता है उसे। एलिसिया झूठ बोलती है कि उसका पति किसी भी समय आता होगा। वो कहता है कि उसने सारी बातें फ़ोन पर सुन ली हैं, उसका पति रात के दस बजे आने वाला है। और वो एलिसा से कहता है कि जल्दी से जाकर एक रस्सी और टेप ले आओ। गन पॉइंट पे वो उसको रखता है। एलिसा को रस्सी नहीं मिलती तो वहाँ पे तार पड़ा होता है, उसी तार से वह एलिसिया को कुर्सी पे बेदर्दी से बांध देता है। एलिसा खुद को बहुत छुड़ाने की कोशिश करती है, जिससे तार से उसके हाथ कटने लगते हैं। रात के तकरीबन ग्यारह बजे बाहर कार आती है, उसमें गेब्रियल था।
ये जो कातिल था ये गेट के पीछे छुप जाता है। जैसे ही गेब्रियल अंदर आता है वह उसे गन पॉइंट पे ले लेता है। अब वह गेब्रियल को भी रस्सी से बांध देता है। एलिसा बार बार उससे भीख मांग रही थी कि गेब्रियल की जान वो नहीं ले, लेकिन तभी बताती है एलिसिया कि वो जो कातिल था वो गेब्रियल के सर पे बंदूक रखता है और लगातार छः गोलियां चला देता है और वहाँ से चला जाता है। उसके बाद एलिसिया भी उठती है और अपने कमरे की तरफ चली जाती है। थियो को जहाँ जाने की ओर लग रहा था कि एलिसिया अभी भी झूठ बोल रही है। इसके कई कारण थे। पहली बात तो उसके पति गेब्रियल को पांच गोलियां मारी गई थीं और एलिसिया ने बताया था कि उसे छः गोली मारी गई। दूसरी बात, एलिसिया को जब उस कातिल ने तार से कुर्सी पे बांध रखा था तब वो पुलिस को खड़ी हुई कमरे में कैसी दिखाई दी। ये सारी बातें थियो के समझ में नहीं आती कि एलिसिया अभी भी झूठ क्यों बोल रही है। उधर थियो बताता है कि उसे अपनी पति पत्नी कैथरीन पे फिर से शक है कि वह फिर से अपने बॉयफ्रेंड से मिलने जा रही है। वह उसका पीछा करता है और इस बार उसको रंगे हाथों देख भी लेता है कि वह उस आदमी से मिल रही थी गले। उसके बाद वो उस आदमी का पीछा करता है। वो आदमी कई बार बस बदलता है और फिर अंततः एक घर के अंदर चला जाता है। उस घर के अंदर जब वह जाता है तो थियो खिड़की से झांकता है उस घर के अंदर, देखता है कि आराम से वह आदमी टहल रहा है उस घर के अंदर और अपनी पत्नी के संग बैठ के वाइन पी रहा है, उसके संग खूब अच्छे से हंस बोल रहा है। तब थियो समझ जाता है कि सिर्फ वही बेवकूफ़ नहीं बन रहा, कैथरीन उसे बेवकूफ़ नहीं बना रही, ये जो आदमी है ये अपनी पत्नी को भी बेवकूफ़ बना रहा है। उधर दिखाते हैं कि थियो फिर से एलिसिया से मिलने जब जाता है असाइलम में तो मालूम पड़ता है कि एलिसिया की हालत बहुत क्रिटिकल है, उसने बहुत सारे ड्रग का ओवरडोज ले लिया है, शायद वो कोमा में चली गई है। थियो उसके पास जाके बैठता है तो देखता है कि उसके हाथ पर एक फ्रेश निशान है इंजेक्शन लगने का। अब एलिसिया को ड्रग्स के कोई भी इंजेक्शन नहीं दिए जाते थे, ना ही उसके पास कोई इंजेक्शन थे। उसे लगता है कि किसी ने ज़बरदस्ती ड्रग्स दे के उसको मारने की कोशिश की है। उसका सबसे पहला शक जाता है डॉक्टर क्रिश्चियन वेस्ट पे, क्योंकि अगर उनका राज खोल देती एलिसिया तो उनकी प्रैक्टिस चली जाती। वो ये बात हर तरफ कहता है कि डॉक्टर क्रिश्चियन ही इसके लिए जिम्मेदार हैं और डॉक्टर क्रिश्चियन जो थे वो गिरफ्तार कर लिए जाते हैं। थियो फिर से याद करता है अपनी पत्नी कैथरीन के उस प्रेमी को, कैसे वह छुप छुप कर रोज़ उसके घर के बाहर खड़ा रहता था और झांकता रहता था कि उसके अंदर क्या है। वह कई बार चाहता था कि उसके घर जाए और उसकी पत्नी को बता दे कि उसका पति उसे धोखा दे रहा है, लेकिन उसके पास कोई सबूत नहीं था, कोई फोटोग्राफ नहीं थी इस चीज़ की। उस रात बैक डोर खुला हुआ था उस आदमी के घर का जो उसकी पत्नी कैथरीन से प्यार करता था।
ये चुपचाप उस बैक डोर से घुस जाता है। इसने मास्क पहन लिया और ग्लव्स पहन लिया और तब ये पहली बार एलिसिया को देखता है फ़ोन से बात करते हुए। ये टर्निंग पॉइंट था इस नॉवेल का। ये बहुत बड़ा एक ऐसा टर्निंग पॉइंट था जिसकी वजह से ये नॉवेल इतनी हिट हुई। दरअसल बहुत ही चालाकी से जो राइटर है उसने हम लोग को दो टाइम लाइन में उलझा के रखा। एक टाइम लाइन जो इस समय चल रही है और दूसरी टाइमलाइन छः साल पहले जब गेब्रियल का कत्ल हुआ था। दरअसल थियो जब भी अपनी पत्नी कैथरीन के बारे में सोचता था, वो बातें छः साल पुरानी थीं, लेकिन किताब में इस तरह से मेंशन की गई जैसे दोनों चीज़ें साथ साथ चल रही हों और हमें कभी भी थियो पे कोई शक हो ही ना। वह अनजान आदमी जो ओवरकोट पहन के, हैट पहन के एलिसिया के घर के सामने खड़ा रहता था, वह कोई और नहीं था, वह थियो ही था। थियो को अपनी पत्नी कैथरीन पे शक था और जब वह कैथरीन का पीछा करता है तो उसका प्रेमी कोई और नहीं बल्कि गेब्रियल था, एलिसिया का पति। इसीलिए वह पीछा करते करते जब एलिसिया के घर जाता है तब देखता है कि गेब्रियल तो एलिसिया को भी बेवकूफ़ बना रहा है। थियो रोज़ जाकर एलिसिया के घर के आगे खड़ा रहता था, अपनी पहचान छुपाने के लिए वह ओवरकोट, हैट और चश्मा लगाए रहता था। दरअसल वो एलिसिया को कोई नुकसान पहुंचाना नहीं चाहता था, वह किसी तरह उससे मिलके बताना चाहता था गेब्रियल की सच्चाई, लेकिन कभी उसकी हिम्मत नहीं पड़ी क्योंकि थियो के पास कोई भी पुख्ता सबूत नहीं थे ये साबित करने के लिए। लेकिन उस रात जब वह घुस गया उसके घर के अंदर चोरी छुपे, तब एलिसिया से वह फिर से बताना चाहता था गेब्रियल के बारे में, लेकिन एलिसिया इतनी पैनिकिंग स्टेट में चली गई कि वह उसे कुछ नहीं बता पाया। अब थियो याद करता है कि आगे उस दिन हुआ क्या था। दरअसल उस दिन थियो ने गेब्रियल का कत्ल नहीं किया था, उसने गेब्रियल को कुर्सी पे बांध दिया था और फिर एलिसिया को पूरी सच्चाई बताई गेब्रियल की। वह यह देख के चौंक गया कि उसकी सच्चाई जानने के बाद भी एलिसिया यही कहती रही कि गेब्रियल को बख्श दो, वह उससे बहुत प्यार करती है, उसके बिना ज़िंदा नहीं रह सकती। थियो को बहुत तरस आता है एलिसिया के ऊपर और वह गेब्रियल के सामने एक ऑप्शन रखता है। वह कहता है कि वह नौ तक गिनेगा और उसे चूज़ करना होगा कि वह एलिसिया को मारे या गेब्रियल को मारे, क्योंकि एक का खून होना तो निश्चित था। गेब्रियल ने वही काम किया जो उस प्ले में हुआ था, ग्रीक मैथोलॉजी वाली। उसने कह दिया कि वो ज़िंदा रहना चाहता है, वो एलिसिया को मार दे। एलिसिया जब ये बात सुनती है तो उसका सारा जो प्यार था गेब्रियल के प्रति वो ख़त्म हो जाता है। थियो गोली चला देता है, लेकिन उसने गोली एलिसिया को नहीं मारी थी, ना ही गेब्रियल को मारी थी, उसने हवा में ऐसे ही एयर फायर किया था। उसके बाद वह एलिसिया को खोल देता है और वह बंदूक वहीं फेंक के चला जाता है।
थियो कभी सपने में भी नहीं सोच सकता था कि एलिसिया उठेगी और गेब्रियल का खून कर देगी। दरअसल एलिसिया जो थी, वो जब इसने गेब्रियल ने कहा कि एलिसिया मर जाए और वो बच जाए तो उसे अपने पिता की याद आ गई थी। उसके पिता ने भी सालों पहले उसे यही बात कही थी। अब एलिसिया को गेब्रियल की जगह अपना पिता दिखाई दे रहा था कि किस तरह इतना प्यार करने के बाद भी उसे फिर से धोखा मिला, ज़िंदगी में दोबारा धोखा मिला। वह वह वही पड़ी हुई जो गन थी, जो थी वो छोड़ गया था, वह उसे उठाती है और पॉइंट ब्लैंक रेंज से लगातार पाँच शॉट लगाती है उसके सर में गेब्रियल की, और गेब्रियल की वहीं मौत हो जाती है। और वह एलिसिया जो थी वो इतना दुख बर्दाश्त नहीं कर पाती, वो ज़िंदगी भर के लिए ना बोलने की कसम ले लेती है। उधर थियो को हमेशा से एक गिल्ट फीलिंग थी, वह कभी नहीं चाहता था कि किसी का भी खून हो। उसे समझ में नहीं आ रहा था कि एलिसिया ने आखिर गेब्रियल का कत्ल किया क्यों, जबकि वो तो उसे ज़िंदा छोड़ आया था। अपनी गिल्ट को पूरा दूर करने के लिए वह एलिसिया की मदद करना चाहता था, क्योंकि उसे कहीं ना कहीं लगता था कि एलिसिया जिस स्टेट में है उसका ज़िम्मेदार वो है। लेकिन जब एलिसिया ने उस दिन असाइलम में उसके ऊपर अटैक किया तो थियो जान चुका था कि एलिसिया उसे पहचान चुकी है। उसे ये समझ में नहीं आ रहा था कि एलिसिया ने उससे झूठ क्यों बोला कि उसने ही गेब्रियल का खून किया था। अब थियो के मन में डर बैठ जाता है। उसे ये लगने लगता है कि कहीं एलिसिया पुलिस के सामने भी यही बयान ना दे दे, इसीलिए वह चुपचाप से असाइलम में जाता है और वह ड्रग का इंजेक्शन लगा के एलिसिया को मार देता है। थियो अब खुश है कि कोई भी उसे पकड़ नहीं सकता। डॉक्टर क्रिश्चियन जो थे वो पकड़े जा चुके हैं एलिसिया के खून के इल्ज़ाम में। उधर एलिसिया ने फिर से डायरी में आखिरी पन्ना लिखा था। उसने वो सारी बातें लिखी थीं जो उस रात हुई थी और उसने वह डायरी चुपचाप से कहीं छुपा दी थी। थियो को शक था कि अगर वो डायरी पुलिस के हाथ लगी तो कहीं पुलिस को उस पर शक ना हो जाए कहीं से भी, इसीलिए वह जाता है एलिसिया की जब कोमा में चली चुकी है उसके कमरे में जाता है और हर तरफ वह डायरी ढूंढता है, लेकिन उसे वो डायरी कहीं नहीं मिलती। एलिसिया कोमा में है और थियो आराम से अपने घर पर अपनी पत्नी कैथरीन के साथ रह रहा है। कैथरीन को थियो के बारे में कुछ भी नहीं पता कि उसने क्या कुछ किया है और वह एलिसिया की मदद आखिर क्यों कर रहा था। थियो को प्रमोशन भी पक्की हुई है, उसकी ज़िंदगी अब बिल्कुल सेट है। शाम का टाइम है, बाहर बर्फ़ गिर रही है और थियो अपनी शाम एंजॉय कर रहा है। तभी उसके दरवाजे पे दस्तक होती है। पुलिस इंस्पेक्टर आए हैं जो एलिसिया के केस का के इंचार्ज हैं। वह बताते हैं थियो को कि उसे एलिसिया की वो डायरी मिली है। दरअसल मार्टिन ने वो पेंटिंग उठवा के अपने आर्ट गैलरी में लगाई थी जो एलिसिया ने बनाई थी कि थियो उसे गोदी में लिया हुआ है, हर तरफ आग है। उसका फ्रेम जब चेंज हो रहा था तब वो डायरी पीछे पेंटिंग से उन्हें मिलती है और सब कुछ साफ हो जाता है, जो कि एलिसिया ने सब कुछ डिटेल लिखी थी थियो के बारे में कि यही वह अनजान आदमी है जो उस रात उसके घर आया था और जिसकी वजह से उसने ही गेब्रियल का खून कर दिया था, एलिसिया ने ऐसा लिखा था।
नॉवेल के अंत में थियो को वो शाम अब बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही जब पुलिस ने उसे ये सारी बात बताई है। वह पुलिस इंस्पेक्टर से कहता है कि वह सुनना चाहता है कि एलिसिया ने डायरी के आखिरी पन्नों में क्या लिखा था। उधर पुलिस इंस्पेक्टर सब कुछ पढ़ रहे हैं और बाहर गिरती हुई बर्फ़ को देख के थियो को ऐसा लग रहा है कि उसकी ज़िंदगी भी बर्फ़ की तरह जम चुकी है, ख़त्म हो चुकी है। जाहिर बात है थियो को गेब्रियल का कत्ल करने के जुर्म में गिरफ़्तार कर लिया जाता है, लेकिन एलिसिया भी कोमा में है, वो कभी बाहर शायद नहीं आएगी कोमा से। इसी के साथ ये नॉवेल यहीं पे ख़त्म हो जाती है। कहानी बहुत ही इंटरेस्टिंग थी, अगर आपको अच्छी लगी हो तो इसे एक लाइक ज़रूर करें और जुड़े रहें मेरे चैनल से, सुनते रहें interesting stories. Thanks for listening, bye for now.